नमस्कार दोस्तों, विलकम आवार चैनल, क्रिक 11 हब पे अपका स्वागत है। आज हम लोग Ireland टोर ओफ इंग्लेंड ओडियाई स्रीज का दूसरा मैच जो ट्रेंड बीच नर्थिंगम पे 23 सेप्टेमब और सेटर डे इंडियान टाइम की मताबिक दोपेर सारे तीन बाजे होने वाला है। उस मैच के बारे में वीडियो पे बात करेंगे। 11 रह सकता है वो देखेंगे और आपके लिए कौन-कौन प्लेयर डिसेंट पीक होगा और आप कौन सा प्लेयर को डिसेंट कैप्टेन भास कैप्टेन मान सकते हो। और most important part of our वीडियो उनिक जील कैप्टेन भास कैप्टेन ये पार्ट हमारे वीडियो का मिस मत करना बहुत ह पार्ट है और आप लोगों के लिए एक टो स्मॉल लीक की टीम देने वाला है तो वीडियो पे बने रहिएगा आखिर तक हार एक पार्ट आपके लिए बहुत ही important है Peach Report दोस्तों Peach Report की बात करें तो Trend Beach का Peach अब जानते ही है कि Surface जो हाड़ रहता है जो Batsman को बहुत जदा मदद करता है free होके short खेलने के लिए ऐसे भी peach bowler खसकर Pacers को मदद करता है और अगर over course condition देखने के लिए मिलेगा तो सुरुबाती overs में Pacers को अच्छा खसा health मिलेगा peach से बट सुरुबाती overs को अगर batsman संभाल कर खेल लेता है तो अच्छा खसा run बनने का उम्मीद है इंगलेंड अगर पहले batting करेगा तो 300 के उपर scores देखने के लिए मिलेगा हम लोगों को head to head record दोस्तो head to head record की बात करें तो ऐसे तो on record ODI पे 12 मैचों में से इंगलेंड 10 और Ireland 2 मैच जीता है इंगलेंड बहुत आगे है और इस मैच पे भी इंगलेंड आगे ही रहेगा बट Ireland पिछला साल T20 World Cup पे इंगलेंड को सप्राइस किया था इंगलेंड को मैच पे हड़ा दिया था Ireland ऐसे भी इस भार भी सप्राइस कर सकता है हम लोगों को और England ऐसे भी उनका B Team के साथ जा रहा है खेलने World Cup के लिए उनका जो Main Team है वो इंडिया चले आया है और उनका जो B Team है वो Ireland के लिए खेलते वे दिखाएतेगा तो मैच बहुत इंटरस्टिंग होगा हम लोग तो बोलेंगे कि 70-30 का मैच देखते हैं क्या होता है तो सबसे पहले England की प्रावबल प्लेंग इलेबन देख लेते हैं तो ओपिनिंग में Peace Salt और Will Jacks को हम लोग ओपिनिंग करते वे दिखेगा उसके बाद England का नया कप्तान Jack Kirby को हम लोग वन डाउन पे उसके बाद हम लोग जो रूट की जगा पे इस मैच में टाम खोलेर केडमोरे को देखेंगे बहुत ही टेलेंटेट और हार इटर बैट्समेन है उसके बाद बेन डाकेट और जे स्मीत में से किछी को हम लोग खेलते हुए दिख सकता है उसके बाद साम हेंड बहुत ही बढ़िया प्लियार और अम प्लेंट की तरफ से खेलते हुए दिखेगा इस बाद के लिए बुलिंग की बत करें तो करीगोवर टरॉन रहना आमेथ वूत ब्रेन करिस और फी प्लेंट की दख सेुए अठीव क calfे canyon की देख 미ोदी के मीर्ण की और उसके साथ अंद्रे बैलवन ये भी पूर कप्तान रह चुका है आर्लेंड के लिए उसके बाद हैरी टेक्टर बहुत ही टेलेंटेट ओल्राउंडर उसके बाद लॉरान ट्याकर आर्लेंड की तरब से विकेट की बिंग करते हुए दिखेगा अबिष एयमपर बहुत ही बरिया प्लेयर मास ट्रापिक आर्लेंड की तरब से उसके बाद गैरी देनली, जोज डेक्रिरल, मार्कश अभी बहुत ही टेंटेट प्लेयर मार्कश आर्लाउंडर खास करके उसके बाद जस्वा लीटिल, बैरे मैकेंदी, क्रिस यंग, यह है आरलाइंड की तरफ से प्रावबेल प्लेइंग, आरलाइंड की तरफ से बोलिंग करते हुए दिखेगा मारका भी जस्वा लीटिल, मैकेंदी, यंग को और जरूड़त परने पे कैमपर, डेनली, जोको और हेक्टर को भी बोलिंग कर सकता है यह बहुत सारे उप्सान लेकर यह बोलिंग करता है मालीजे कि पांच उभार को पुदास उदास उभार नहीं देगा यह लोग 6-7 लोग मिल के 50 उभर कोड़ा कम्प्लीट करेगा और देध उबर की बोलिंग की बात करे तो कोई नहीं है कि यहीं इनको ही आप लोगोंने बोलिंग करती हुए दिखेगा मार का भी लीटिल मैकेंदी यांग और जवड़ोत पन्ने पर कैमपर को भी यह लोग करा सकता है कोई किसी का भरसा नहीं कि इसी कोई कराएगा तो दो तीन उबर करके सबको मौका दिया जाएगा आयल सब्सक्राइब करते हैं और दूसरी तरह आयलाइंड की तरह से एटस केमपर मार कभी जस्वा लीटिल और हैरी टेक्टर और बी मैकेंदी को हम लोगोंने डिसेंट पिक की तरह रखा है इस केमपर बहुत ही बैरियर और मार कभी बोलिंग और बैटिंग दोनों से अच्छा खासा विकरेता है जब शुरुवा च drive में बॉलिंग करते हुई आएगा और हैंडेक्डर एक तरफ से अच्छा खासा रोडुक साहा हुए तो रख सकता है कि कि कभी कभी अच्छा खासा विकेड लेके जाता है चलिए दोस्तों अभी देख लेते इंग्लेंड वार्सेस आर्लेंड मैच में आपके लिए डीसेंट कैप्टेन भास कैप्टेन के रहेगा सबसे पहले इंग्लेंड की तरफ से तो विल जैक्स और लुका उट को हम लोग कैप्टेन के जिम्मेदारी दे रहा है क्यूंकि विल जैक्स ओपेनिंग में बैटिंग करती हुए आएगा और उसके साथ पाट टाइम बोलिंग करेगा अच्छा खासा विकेड टेकनेचर की गेंद बाज है तो अच्छा खासा वि प्याल में और स्मॉल लिंग पे आपके लिए बहुत ही बढ़िया कैप्टेंसी अप्सन है उसके बाद भास केप्टेंट की बात करें तो करें को हम लोग भास केप्टेंग का जिम्मेदारी दिया है आप चाहे तो पीस ओल्ट और जैक्स करे लिक को से भी किसी को भी बना स केप्टेंट से भी पॉइंट दिलाएगा आपको तो आपके लिए एक ठो अच्छा भास केप्टेंट उप्सन उसके बाद आयलेंड की तरफ से केप्टेंट की बात करें तो क्यामपर को हम लोग क्याप्टेंट का जिम्मेदारी दिया है बहुत ही बरिया ओल्डाउंडर बैटिंग और बोलिंग दोनों करेगा अगर आयलेंड पहले बोलिंग करेगा तब क्यामपर आपके लिए एक बहुत बढ़ीया पीख है कैप्टेंसिब में तो जरूर कैप्टेंट मनाई हैगा जील में अच्छा पीख आपके लिए स्मॉल लिकवे भी अच्छा पीख है उसके बाद best captain की बात करें तो Mark Abir और Joshua डिटिल आपके लिए बहुती बढ़िया option है Ireland अगर पहले bowling करेगा तो आपके लिए best captain में एक बहुती बढ़िया पीक है Unique Pack पीक है तो आप इनको जरूर best captain का जिम्मेदारी दीजिएगा जब Ireland पहले bowling करेगा उसके बाद unique GL captain by captain की बात करें तो इंग्लेंड की तरफ से ब्रण कैस टॉम खोले कैडमोरे रहन आमेद पी पोटास को आप लोग यह इंग्लेंड की तरफ से captain by captain मना सकता है बेडान कैस बहुत ही बढ़िया option है खासका इंग्लेंड जब बहले bowling करेगा तब बेडान कैस आपके लिए बहुत ही बढ़िया और unique captain होगा क्योंकि अच्छा खासा विकेड लेने का समतार रखता है बहुत सारे लोग उठ को captain मनाने का सोचेगा आप अगर बेडान कैस को होगे तो वह अगर अच्छा खासा विकेड लेके चला जाएगा तो आपके लिए एक तो बहुत ही बढ़िया यूनिक पीख होगा उसके बाद स्ट्रॉम खोले कैडमोर की बात करें तो बहुत ही बढ़िया और टैलेंटेटर हार्ड हीटर बैट्स मैंने और टू डाउन प कि बात करें तो बहुत ही बढ़िया अच्छा खासा विकेड लेने का समता रखता है और उपर से बैटिंग से आपको पॉइंट दिला सकता है तो इनको आप एक आदा टीम में जरूर के बनाई हैगा केप्टेन ही बना राहे तो भास के जरूर बनाईएगा बहुत ही आप अगर इनको टिप में पीक कर रहे और अगर पाफॉम करके देगा आपको तो एक बहुत ही बढ़िया पीक होगा आपके लिए उसके बाद आर्लेंड की तरफ से यूनिक कैप्टेन भास कैप्टेन की बात करें जेल में तो हैरी टेक्टर, वी मैकेंदी, जॉर्ज डाक्र तो ये तीनों ही बहुत बढ़िया पीक है, हैरी टेक्टर अच्छा खासा बैटिंग कर लेता है और पर-time बोलर भी है, तो बोलर के बोलिंग से हम जड़ा उम्मीद नहीं रग रहा है, बैटिंग से अगर बहुत बढ़िया इन्हीं सब को देगा, तो आप एकदम यूनिक कैप्टेन के रूप में इनको पाएगा, तो जरूर कैप्टेन जेल में कैप्टेन सुप के जिम्मेदारी दीजेगा, इनको बहुत बढ़िया पीक होगा, उसके बाद भी मैकेंदी के बात करें, विगेट टेकी निचर की गेंद बास है, अगर आयले पहले बोलिंग कर रह अब जरूर इनको जेल में कैप्टेन भास कैप्टेन मनाईएगा, चलिए दोस्तों, इंगलेंड वर्सेस आयलेंट मैच की ड्रीम 11 टीम क्या होगा देख लेते, उससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक हमारे टेलीगम चैनल को जोईन नहीं किये, तो जल्दी से जाके टेलीगम पर सार्च करिये, क्रिक लिए अफ ओफिसियल हमारे चैनल दिखाए देगा आपको, जल्दी से चैनल पर जाएगे, क्योंकि फाइनल अप्डेट उहीं की, उहीं भी किया जाएगा, चलिए दोस्तों, अभी टीम के बार में बात कर लेते, सबसे पहले विकेट की पर सिक्सिन की बात करें, तो पी सोल टेक बहुत ही बढ़िया पीक होगा, आप चाहे तो इल्टा कर को भी ट्राइ कर सकता है, जील में अच्छा पीक होगा आपके लिए, उसके बाद जो रूट इस मैच में अवेलेवेल नहीं है, हैंरी बूग भी भी आवेलेवेल नहीं ह तो यहाँ पर आपके लिए, जेट केर लिए एक अच्छा उप्सेन है, उसके बाद पी स्टारलिंग को आप लोग चाहे तो पिक कर सकता है, बेंड डाकेट अगर उत्पार बैटिंग करते हुए आएगा, तब एक अच्छा पीक होगा, हम लोग बैटिंग लाइनप देख पिक है, आप चाहे तो इनको पिक कर सकता है, उसके बाद बोलीन सिलसन की बात करें, तो बिक क्रैस बहुती बढ़िया पिक, जस्वाल इल को आप लोग चाहे तो पिक कर सकता है, उसके बाद लोग का उट को हम लोग पिक कर रहा है, मार का भी एक बहुती बढ़िया पिक हो के लिए यह रही हमारी अभी तक का टीम फाइनल जो भी होगा और टेली गाम पर अप्डेट के जाएगा थैंक्यू दोस्तो वीडियो पर बने राइने के लिए अगर हमारे वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके बेल आइकन को जरूर पसकार दीजी एगा